यूं तो आपने कई पान खाए होंगे और देखे भी होंगे, लेकिन क्या आपने कभी गोल्ड पान देखा है जिसके अंदर चांदी और बाहर सोना हो, जिसे खाने के बाद आपको दुनिया के दूसरे सभी पान के स्वाद याद ही ना रहे? जी हाँ, ऐसा ही एक पान लखनऊ के राष्ट्रीय पान दरबार में आ चुका है। इसकी कीमत है नौ सौ निन्यानवे रुपए, यानी कुल एक हजार रुपए। इसकी कीमत के बराबर आप ब्रांडेड चश्मे और ब्रांडेड जूते तक खरीद सकते हैं। जी हाँ, इन दिनों ये पान लखनऊ के लोगों के बीच में काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। दूर दराज से लोग इसे देखने आ रहे हैं। इस पान का ना सिर्फ लुक देखने में खूबसूरत है, बल्कि ये पान भी खाने में स्वाद में एकदम लाजवाब है। इस पान में सोना चांदी होने की वजह से यह आपकी पाचन क्रिया को तो मजबूत करता ही है, साथ में एक बेहतरीन माउथ फ्रेशनर का भी काम करता है। इस पान को तैयार किया है पान बनाने की कला के क्षेत्र के मास्टर संजय कुमार चौरसिया ने। लखनऊ में पान के शौकीन इस पान को खाने के लिए एक हजार रुपए रोज ही उड़ा रहे हैं। यही नहीं, यहाँ पर आपको गोल्ड पान के साथ ही चॉकलेट पान, मोदक पान, नवरत्न पान के साथ ही तमाम फ्लेवर्स के पान मिलेंगे जो आपको लखनऊ समेत पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं पर भी खाने के लिए नहीं मिलेंगे। राष्ट्रीय पान दरबार की एक खासियत यह भी है कि किस पान में क्या मिला हुआ है यह उसके साइड पर इन्होंने लिख भी रखा है, ताकि लोगों को यह ना लगे कि इसमें किसी भी प्रकार का नशीला पदार्थ मिलाया गया है। यहाँ पर आपको सबसे सस्ता पान मीठा पान मिलेगा जिसकी कीमत बीस रुपए है। खास बात यह है कि तमाम फ्लेवर्स होने की वजह से यहाँ पर बच्चे, महिलाएं, बड़े बुजुर्ग और युवा सभी आते हैं।
2007 में मैंने कैटरिंग में शादी ब्याह में जो काउंटर लगते हैं वहाँ पे काम शुरू किया था। उसके बाद धीरे धीरे ये बढ़ता चला गया। 2023 में, 21 में, 20 में सॉरी, जब कोरोना आया उसके बाद से सोचा गया कि कुछ नया किया जाए, क्योंकि कैटरिंग लाइन पूरा ख़त्म हो गई थी। तब यहाँ सोच के ये दुकान डाली गई। अब सबसे महंगा पान जो मेरे हैं वो गोल्ड पान है, जिसकी कीमत करीब करीब हज़ार रुपए के करीब रखी गई है। और उसमें जो चीज़ें पड़ी हैं वो अपने आप में ही एक अलग चीज़ हैं। उसमें जैसे कि आप समझिए कि पूरा आ, सिल्वर का बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है, केसर का स्ट्रक्चर है और 24 कैरेट गोल्ड जो होता है उसकी लेयरिंग होती है अंदर, ऊपर से अंदर से पूरी चांदी की लेयरिंग होती है और कुछ ऐसी चीज़ें डाली जाती हैं जो उसको खाने में एक अलग ही हिसाब किताब बनाती हैं। वो इसको बनाने में कम से कम आधे घंटे का वक्त लगता है इस पूरे पान को तैयार होने में। जी जी, गोल्ड की पर लेयरिंग है इसके।
सर 24 कैरेट की
24 कैरेट का होता है। इस समय करीब करीब 50 से ज़्यादा वैरायटी हैं मेरे। सबसे सस्ता पान जो मेरे यहाँ मिलता है वो बीस रुपए का सादा पान है।
आपकी कोई टैगलाइन है क्या?
The authentic taste of Nawab, मतलब जो ओरिजिनल चीज़ है वही है यहाँ पे, डुप्लीकेट वाला कोई नहीं, कोई चटनी वाला खेल नहीं, कुछ नहीं।
बहुत बढ़िया था।
तो अच्छा लगा स्वाद इसका?
हाँ।
इससे पहले भी कहीं पर टेस्ट किया था आपने चॉकलेट पान या कोई भी मीठा पान?
हाँ।
तो उसके टेस्ट में और यहाँ के टेस्ट में क्या डिफरेंस लगा आपको?
यहाँ वाला अच्छा है।
क्वालिटी कैसी बना रहे हैं पान की, हाइजीन कैसा है उनका, और बहुत ही अच्छा उम्दा पान है यहाँ पे। मतलब रेगुलरली अगर कहीं हम गए हैं, बाहर हैं, रात हो गई है, तो हम लोग यहाँ पे वापस आते हैं और पान खा के इसका आनंद पूरा उठाते हैं हम यहाँ का।
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, News18।